भारत को वर्ल्ड कप से पहले वीरेंद्र सहवाग जैसा विस्फोटक ओपनर मिल गया है। जिस प्रकार सहवाग इनिंग्स की शुरुआत से ही चौके छक्के लगाने में नहीं हिचकते थे, ठीक वैसा ही बल्लेबाज अभी आईपीएल में राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल रहे हैं, जिनका नाम यशस्वी जायसवाल है। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं? आंकड़े यशस्वी जायसवाल के बारे में क्या गवाही देते हैं और क्या 2023 में होने वाले वर्ल्ड कप की टीम में चयनकर्ता इन्हें मौका दे सकते हैं, सब आपको बताएँगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Patrika News देख रहे हैं। कोई इन्हें भविष्य का सुपरस्टार तो कोई इनके रिवर्स स्वीप को एबी डिविलियर्स के शॉट्स के तुलना करता है। जब यह बल्लेबाज राजस्थान के लिए ओपनिंग करने उतरता है, गेंदबाज चाहे कोई भी हो, पहली गेंद से ही उसके ऊपर यह बल्लेबाज कहर की तरह टूट पड़ता है। जिस तरह का प्रदर्शन अभी यशस्वी जायसवाल कर रहे हैं, उसे देखकर यह कहना गलत नहीं होगा कि टीम इंडिया में सिलेक्शन पाने के वह बहुत ही करीब है। वैसे भी यह कहावत काफी आम हो गई है कि भारतीय टीम में स्थान पाने का द्वार इंडियन प्रीमियर लीग से होकर ही गुजरता है। जो भी खिलाड़ी इस लीग में अच्छा प्रदर्शन करता है, टीम इंडिया में जाने की राह उसके लिए आसान हो जाती है। उदाहरण के तौर पर आप जसप्रीत बुमराह, युजवेंद्र चहल, हार्दिक पांड्या और सूर्य कुमार यादव जैसे खिलाड़ियों को ही ले लीजिए। जब इन्होंने आईपीएल में लगातार अच्छा प्रदर्शन किया तो इस सब का इनाम उन्हें भारतीय टीम में चयन के रूप में मिला। फिलहाल जिस तरह का प्रदर्शन बाएँ हाथ का यह बल्लेबाज कर रहा है, उसे देखकर यह कहा जा सकता है कि यशस्वी जायसवाल की बल्लेबाजी में वीरेंद्र सहवाग जैसी आक्रामकता और युवराज सिंह जैसी हिटिंग एबिलिटी है। किसी भी क्षण यह बल्लेबाज मैच का रुख मोड़ने में सक्षम है। सामने चाहे कोई भी गेंदबाज हो, इन्हें मतलब बस उनके गेंद को बाउंड्री पार पहुंचाने से है। साफ-साफ शब्दों में कहे तो यह बैट्समैन गेंदबाज की इमेज को नहीं खेलता, यानी किस गेंदबाज के पाले में कितने सौ विकेट हैं या कौन गेंदबाज कितना तेज बाउंसर मारने में माहिर है, बल्कि यह बल्लेबाज गेंद को उसकी मेरिट के हिसाब से खेलते हैं। यानी अगर आपके, आपके पास 100 से ज़्यादा विकेट है, यदि आप बहुत बड़े तोप गेंदबाज हैं, इन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप गलत लेंथ पर गेंदबाजी करेंगे तो आपकी गेंद बाउंड्री पार पक्का जाएगी। कुछ इस तरह की आक्रामकता के साथ यह बल्लेबाज पिच पर उतरता है। इस सीजन यशस्वी के आंकड़े की बात करें तो IPL 2023 की शुरुआत ही इस बल्लेबाज ने चौवन रनों की तूफानी पारी से की थी। उसके बाद दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ उनके बल्ले से 60 रनों की पारी देखने को मिली थी। लखनऊ के खिलाफ भी यशस्वी 44 रन बनाकर नाबाद रहे थे और बेंगलुरु के खिलाफ इस बल्लेबाज ने सैंतालीस रन बनाए थे। अब तक इस सीजन यशस्वी 8 मैच में 304 रन बना चुके हैं। इस दौरान उनके बल्ले से 40 चौके और 10 छक्के निकले हैं और इस बल्लेबाज का स्ट्राइक रेट लगभग 150 के करीब रहा है। चेन्नई के खिलाफ हुए मुकाबले में भी यशस्वी ने 43 गेंदों में 77 रन बना डाले, जिसमें 8 चौके और 4 गगनचुंबी छक्के शामिल थे। आईपीएल तक का सफर यशस्वी जायसवाल के लिए आसान नहीं रहा है। इनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि बेहद साधारण रही है। इनके पिता को परिवार का भरण पोषण करने के लिए पानी पूरी तक बेचना पड़ा।
अपने जीवन के कई साल यशस्वी जायसवाल ने टेंट में गुजारे, लेकिन कहा जाता है कि जब आप लक्ष्य के प्रति समर्पित हो और उसे पाने को लेकर सब कुछ करने को तैयार हो तो परिस्थिति चाहे कितनी भी कठिन क्यों न हो, आप उसे मेहनत के दम पर अनुकूल बना ही लेते हैं। 21 साल के यशस्वी जायसवाल का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ। सालों तक संघर्ष करने के बाद उनका सपना तब पूरा हुआ जब वह पहली बार अंडर 19 टीम के लिए चुने गए। इतनी सारी कठिन परिस्थितियों को देखने के बाद अपना रास्ता खुद बनाने के बाद यह खिलाड़ी अब टीम इंडिया में अपनी जगह बनाने को तैयार हो चुका है। 2023 में होने वाले वर्ल्ड कप से पहले अगर श्रेयस अय्यर फिट नहीं हो पाते हैं तो उनके जगह इस खिलाड़ी को चयनकर्ता टीम में जरूर मौका देंगे। यह बात अलग है कि श्रेयस अय्यर मध्यम क्रम के बल्लेबाज है और यशस्वी ओपनर, फिर भी उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर अगर इन्हें मौका मिलता है तो यह देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि उनका प्रदर्शन वर्ल्ड कप में कैसा रहता है। अगर आप यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए, अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।